दिल्ली में कभी मई के महीने में activities नहीं होती एक बुद्धकूड में के छोटी मोटी activities होती है वो भी गर्मी की वैसे शाम को होती है या सुबह सुबह हो जाती है पर कोई भी संगिती या कोई भी समेलन या कोई भी conference हमारे अपने स्रमन लोगों की दिल्ली में मैं के महने में नहीं होती और जून में तो बिल्लकुल नहीं होती जुलाई के मिड्स से आरम होती है तो मिड्स से जुलाई से चलती है अगस्त में चलती है सेप्टमर में चलती है अक्टूबर में चलती है फिर नवंबर में चलती है बुद्पूर्मा काहिकात फंक्सन होता है पर जो ये समण लोगों की और समण संग की जो ये संगती लगी वो संगती अब तक के पूरे थ्यास में क्योंकि मैंने बहुत सारी मिटियें का खासरों से दिल्ली के अटेंट की है इतने अच्छे तरहिके से और लगबग सभी क् भीड़ी या मास या ये कहें कि ऐसा नहीं था कि जैसे बहुत लोग इखटे करने हैं सभी लोग पढ़े लेखे समजदार जानकार बुद्धी जीवी वर्ग था और सभी तरह के लोग आए और बड़े शांती से हमां बैठके उन्होंने अपना संग का संगी होने का परिश से तो उसका इंपक्ट यह हुआ कि यहां जो लोग हैं उन लोगों ने अपनी एक्टिविटीज बढ़ा दी हैं उनके अपने अस्तित्व के खत्रे को कहीं एसास हुआ और हमने यहां लगबग हर व्यक्ति को हर नेता को हर बुद्धी जीवी को पॉंटेक्ट करने की कोशि साथारीटी हैं और जितने समण गुद्धी जीवी या समण पत्रकार या समण चितरकार या समण नेता या समण संधरों के लीडर हैं यह साधान लोग हैं या जो भी हैं या जो पहले से काम करते आ रहे हैं उन सब को हमने मैसेज़ दिए फॉन किये और पूरी टीम हमारी ल था या और्गनेजिशन चला रहे हैं या पहले चला चुके हैं या सहाब कासी राम जी के साथ में काम किया है या जिनको लगता है कि उनका जो मूमेंट है वो बढ़ेगा जाएगा इस तरह के कुछ जो लोग थे वो नहीं आए हमने सारा वहां नोट किया तो दिल्ली में जो बढ़ने लगी उसमें अठारे और उनिस तारीको सनीवार को दो काईक्रम दिल्ली में लगे कि एक कायक्रम को मैंने और दो-तीन संग्यों ने टेंड किया कि उनका इक्रम की चट्चा यहां इसलिए करना जरूरी है क्योंकि ऐसे कायक्रम पूरे देश में लग रहे हैं और ह और हमारी उर्जया, हमारा पैसा हमारा समय बरबाद हुआ है, लिस कारिक्रम में मैं गया था, उस कारिक्रम को किसी ने sponsor किया था, कोई अमरिका के अंदर YouTube चैनल चलाता है, उस उसका sponsor शिप्धी जायर सी बात है कि उसने खर्चा उठाया होगा, उसने यहां जो उसके relation थे सामाजिक संग्ठन से उससे बाचित की होगी सामाजिक संग्ठन ने कहा उसकी मिटिंग लगाने के लिए और अपना नाम भी साथ में जुड़ा दोनों का वेंचर रहा चालिस संग्ठनों का उन्होंने इनिविटेशन भेजे क्योंकि हम संग्ठन नहीं है हम संग्ठन नहीं है तो हमारे पास इनिविटेशन तो नहीं आया पर और जो संग्गी है हमारे उनके पास आया तो उन्होंने कहा कि चलना है क्योंकि हम साधर्ण लोग हैं और हमारा कोई इस्टेटस साधर्ण लोगों के लावा कुछ ऐसा है नहीं तो हमें कहीं आने जाने में कोई दिक्कत नहीं हम कोई आई पी वी आई पी आई पी इस्टेटस में नहीं आते सारे समण संगी तो इसलिए कहीं भी आ जा सकते हैं हैं या जो सरकारी करमचारियों के हैं या जो समाज में जहां भी लोग इखटे होते हैं जो अपने समर्ण समाज के हैं और दूसरे समाज के काई करें में देखने चाहिए देखेंगे नहीं जानेंगे नहीं तो पता कैसे चलेगा के चल के रहा है तो मैं और एक और जो दूसर इसलिए जरूरी है क्योंकि सबकी जो होती है हमने उसको एक बलकुल देखता है उस तरह से उसको देख़र उसी तरह से मैं यहां आपको बता रहा हूँ क्योंकि खाने के समय आदमी बढ़ जाते हैं जब मीटिंग में आदमी होते हैं लगबग वहां पौने 270 करीब आदमी रहे पर जब खाने की प्लेटें उठी तो 225 हो दोसो आदमियों का वह हौल था उस हौल कर खाने का ख़र्चा मिला के लगबग 578 रुपया ख़र्चा आया होती है और करीब 19000 कुछ रुपएगा वहां पर हॉल बुक होता है इंडियन सोचल इंस्ट्ट्यूट उसका नाम है वहां बहुत सारे कमरे और बहुत सारे हौल इसी काम के लिए हैं कि वहां सामाजी मीटिंग चार पांच चार पांच रोज लगते हैं उस मीटिंग में जो जो जिसने अपना प्रमोशन किया था जो टीवी वाला था जो अमरीका से टीवी चलाता है उसके कुछ लोग थे उनका भी वो काईकरम था क्योंकि जॉइंट था और जिस संग्ठर ने ये कहा था कि उनके साथ में उनका वेंचर था वो लोग भी थे वहां चालिस संग्ठरों में जो लोग आये थे उनमें अधिकतर वो लोग आये जो दो तीन वो थे जो सहाब कासिराम जी के साथ में काम किये हैं बूड़े हो चुरे हैं कुछ सरकारी करमचारियों के ऐसे लोग थे जिनके सरकारी डिपार्टमेंट या बैंक विले हो चुके हैं तो फेलियर हैं कुछ वहां ऐसे आए जो वकील डॉक्टर जो नेता टाइप जो अपना लेता नीटकरी करते रहते हैं और जगए जगए ज़ाके मच़ पर बोलते रहते हैं कुछ वहां संग्ठरों के सामाजी संव्स्च्टों के तहें और वहां बोलकर वाली जो बांसेब सबको कि आपको 55 मिनट 7-7 मिन देंके हमसे विए उन्होंने का था कि भर आप यहां बोल Frage भूने से कहीं कुछ कुछ हो नहीं रहा है और बहुत ज्यादा बोले और बलकर सभी बोल लैए हैं पर बोलने से बात नहीं बनती इस्लीए हमें नहीं चालिए्श जो लोग वहां संग्ठरों के लोग चैने थे अदूस निया या जो मनचों को डूनते रहते हैं कियोंने बोलना है उनको भाशन देने का एक तरह से आदत होती है तो वह लोग पंद्य आरिक को समडसंग की संगति में नहीं आये थे, क्योंकि समढ़ संगती जो संगती है, उसमें बोलने के लिए कुछ था नहीं, और आने में दिक्कत हो सकती है, क्योंकि जो आदमी संगी नहीं है, और जो अपने आप में नेता होता है, वो आने में थोड़ी सी परिशानी महसुश करता है, खास बात ये रही कि वहाँ जितने भी लोगों ने 5-5 या वक्तंव दिये या बोले उस्में सानथ वक्तंवे में तीन बातें निकल के आरे थी, एन्हीं ऋधिवाइज थी, दूसरा था उसमें शिकायतें बहुत थी, ऐसा नहीं हुआ, उसने ऐसा किया, ऐसा करता तो वैसे हो जाता, ऐसा नहीं करते हैं, यह किया, वो किया, फलाना रहना, शिकायते ही शिकायते थी, जो लोग बोले थे, और तीसरी बात जो थी उसके अंदर, मेरा संख्थन और मैं, मेरा संख्थन और मैं, मेरा संख्थन और मैं, यानि मैं और मेरा संख्थन, मैं और मेरा संख्थन, मैं और मे संग्धन एक बाम सिर्व को छोड़के और किसी की पिछे मां संग्धन का कोई ज्यादा वजूद नहीं साल में वह एका देखा देखा कायक्रम लगाते हैं इन कायक्रम की अदला बदली होती है अदला बदली ऐसे होती है तुम हमें अपने कायक्रम में बुलाओ भाशन देने का और बुलवाने का यह आपस में एक मीच्वल अंडेस्टिनिंग है यहां हर एक जो संठम के छोटे-छोटे लोग है वो तीस-पचास-पचास की मीटिंग लगाते हैं और एक दूसरे को भाषन कराते बुलना ऐसा हो गया है जैसे मान और अपमान और पूरा पूरा जट और बिजज़ती है अगर आप बात का और जो उन्होंने वहाँ टैटल दिया कि आपको किसके उपर बोलना है समस्या क्या है टॉपिक क्या है वह टॉपिक वड़ा शांदार था बहुज़नों की मूल समस्या क्या है या नि कि उनका समाधान वह अभी तक भी सत्र-पिश्टर साल में मूल समस्या ढूंड रहे हैं और मूल समस्या का समाधान ढूंड रहे हैं यानि टॉपिक भी ऐसा है कि मूल समस्या हाथ लगी अभी तक जबकि वो अपने आपको बड़े-बड़े संख्ठन होने का दावा करें तो वहां सारे-सारे मूल समस्या बता रहे थे और समधान बता रहे थे पर चालिस के चालिस संख्ठनों में जबकि वहां पत्कार भी थे किसी भी व्यक्ति ने या किसी ने भी ये पहल नहीं की अरे भई चालिस संख्ठन हैं यहां पर तो इखटे हो जाओ या वो इखटे होने की बात करें या किसी भी व्यक्ति या किसी भी संख्ठन ने अपना इगो जडोने को त्यार कोुए यह समस्या ना तो उनको वहां दिखाई दी और ना वहां उनको सुनाई दी हर व्यक्ति वहां अपना एहम अपना एगर अपना आईडिया लेकर तीन तीन दो दो चाचार पांच मिनट कर रहा था एक महिला आई जो नेता है वो महिला आई और आके आगे बैठ गई उसका फिर क्योंकि मैं पीछे बैठा हुआ था तो वो फिर उसका जो साथ में जो पी ए टाइप टा आदमी होता है वो आया उसने वहां किसी औरगनेजर को कहा कि भाई वो मैडम अभी बोलना चाहती है तो को कहा होगा कि भाई अभी तो आई है बैटने थोड़ा बुलवा लेंगे उसने महिला को जाके बोला होगा वो महिला अपना उठके बापी जाने लगी फिर उनके पीछे दो तिन आदमी गए वो हमारे जो संगी साती है सीर किया गया था तो ये कहा गया था महिला ने ये कहा था कि हम आएंगे और आकर तुमॉश बोलेंगे हमारे पसटाइम नहीं और आप बोल पर चले जाएंगे तो चुंकि राई लोत ने बैशने और उपना बेगों वो बोले उनके नहीं क्ला राग ऐसी चीज और वहां लोग जम्य रहते हैं अपना अपना नंबर आने पे कि हमारा नंबर आएगा हम बोलेंगे हमारा नंबर आएगा हम बोलेंगे और वो क्या बोलते हैं और क्या नहीं बोलते हैं और ऐसे बोलने के काम पूरे देश में लाखों जिगे चल रहे हैं ला हो जाएंगे और बाद में रहें हम लोग कोई शक नहीं है और दूसरा जो कायक्रम था वो सरकारी करमचारीों की नेता का एक काय blessings आंज कायिकरम तो पहला काय तो संगभात पर नहीं थे, ही बात पर थे दूसरे वाले कायक्रम में यह bad एक और शिटें सीटे लगी हुई थी बहुत दों से काईक्रम में त्यारी चले थी वो काईक्रम क्लब में था उसका छोटा हिसा लिया है और वहां भी कुछ लोग आए पर अफसोस की बात यह है कि जब एक ही शहर में दो काईक्रम चल ले हैं पौने दोसो पौने दोसो हो जाते और लोग हो सकता है साल 300 से 400 500 हो जाते पर यह समझ नहीं है हमारे में दोनों जो काईक्रम लगाने वाले जो और वहां जतने भी लोग थे चालिस संस्थाओं की चालिस टाइप के लोग चालिस काई सकते हैं कुछ में हैं उन मेंसे यहां किसी कोई आईडिया नहीं है किसी को ये सोच नहीं है कि हमको फट्र होना चाहिए अगर हम एक छट के नीच चाये हैं तो हमको constell i excerpt करके जाना क्या किया आएगा इसको का अधाने क्या करोगी क्या। निकालना चाहते तो प्रॉस्च मतलब यह कि यह सब्वा है फिर कोई और सब्वा करेंगे तो कब तक प्रॉस्च चलेगा जब आप सब लोग कहते हो कि हमारे पास समय नहीं है और डेंजरस हो गया मामला तो बड़ा सब तो जा चुका है तो पर प्रोसेस कब तक चलेगा अभी प्रोसेस में हो यानि अभी प्रोसेसर ही बने हुए हो सारे सारे प्रोसेस करके आउट नहीं आने वाला है तो किती दिन तक प करने वाले लोग हैं जो लगा था प्पोई को तो की को तो तीसितीच साल की यह सीवी anno की साब कासी नाम की लोग है वई जब आप से काम कर रहे हो और अभी तक आप को यह निए पता चला है कि हम सब को इकटा होना है कि तो आप लग लग वाले कायक्रम को support क्यों ऎक्ते हैं अलग लग जाके ले क्या लोग है अलग लग जाके मिले क्या एक सिंगल आदमी की voice जब तक में वाहरा कायक्रम में या बाद में पूस किया इक सिंगल आदमी की आवाज नहीं आई वह Principaal पारी सब्सक्राइब लोग है इनको खड़ेए इनको शर्मानी चाहिए और इखिटे होने प्रोस्षस अभी अभी स्टर्ट करोगि है यहीं से तो होना चायते है जिस ने सरके सरके उबर पंसील का कपड़ा बांद लिया है अपना नीला कपड़ा बांद लिया है अपना भगवान बुद्गा भगवा कपड़ा बांद लिया है कि बस अब तो हमें आरिया पार करना है किसी को बुरा लगे या किसी को अच्छा लगे इसलिए हम यहां खुब सब भी मोलता है क्रवक snatchm Candice Looking इसी मीटिंग वह जैएंसी हम ने नगा के सारी मीटिंग के अंदर खाना खाते हैं लोग गला साफ ago करते हैं पैंच पाश पांच मंट अपनी अपत hr से तबस इसे चलता रहा है कि एक दावत मेरे यहाँ है को रोखेगा को वह लहां दावडा चल रहा है लोग अपना भाशनों से पेट भर भरके और हमारा सत्या नास कर रहा है इसको कौन रोकेगा कौन कहेगा कौन में कर भी मात कहेगा यह हमको आप को कहनी पड़े सम्ढञी कहेँ इस बात को कि यह जितने भी लोग हैं जो एक खटे हो रहे हैं और ये खटे होने का नाटक कर रहे हैं, ये ranging और बाषान कर देते हैं, साफ्करते हैं, पैसाफ करते हैं, समाच कीताक्त करते हैं, और जाकर सो जाते हैं इनसे बात नहीं बनने वाली है इसलिए इनको सपोर्ट करना बंद कर देना चाहिए इनको पैसा देना बंद कर देना चाहिए इनको हरेस करना चाहिए इनसे पूछना चाहिए तुमने सम्मिलन लगा तो हमां क्या हुआ तुमने महां मीटिंग लगाई तो क्या सारा चाल तो इसलिए उन से ये भी पूछना चाहिए कि तुम सारे के सारे जो लोग हो अगर इखटे नहीं होते हो तो संग में आ जाओ और नेहीं तो यह बताओ कि तुम्हारा संग कौन सा है lleva दिन संगों को गाली वखते हो दूसरों के संग तुछ डूंब लो का हैं का नहीं है और सब को अगर इसको कि अफ़र हो में दिक्कत आ हो जाएगा क्योंकि वह सारे एक ही तरह के हैं अगर मैं वहां खड़े हो के बोलता और उनको दो-चार में नंभी सोड़ी सुना था तो वहां हंडेट परसंट जगड़ा हो जाता क्योंकि जो नेता टाइप की लोग हैं उनकी नेतागरी बंद हो रही है उनके चंदे बंद हो किसी का कोई offer आता है क्योंद पैसा मांगता है तब तो कह 한ों कि उस्कार पाइसादे देंगे जब प्रिखणे होगे तौनों कोई meeting में बुलाता है तब तो कह सकते हैं कि meeting में आएंगे तब इकádre हो आओगे जब कोई नेतागर आप से अपने अपनी बात करता है अपने किसी संस्था और संख्ण की बात करता है तो उससे कहेंगे कि जा के पहले एक खटे हो कि आओ फिर अपनी बात कहना ये बात है जितनी जल्दी हम जोड़ जाएंगे उतनी जल्दी हम जीत जाएंगे ये बात हमें कहनी पड़ेंगी क्योंकि जब तक हम सबको ये बाते नहीं कहेंगे वो अपने संग्ठनों से ऊपर नहीं सोचेंगे संग्ठ के वारे में नहीं सोचेंगे एक खटा होने के वारे में नहीं सोचेंगे हम जीत नहीं सकते और समय इतना खराब होता जा रहा है कि आपको छोटी मोटी नौकरी नहीं मिलेग उसमें तो आप मालिक होते हो क्योंकि आप खुद सरकार हो और सरकार की सेवा कर रहे हो तो मालिक ही मालिक की सेवा करता है वो नौकरी नहीं है क्योंकि उसके उपर जो अफसर है वो भी नौकर है उसके उपर जो अफसर है वो भी नौकर है उसके उपर जो नेता या मंत्री है या लोकसवा है वो आपने बनाई है तो वहां नौकरी जैसा नहीं माहल होता है पर अगर आप एक खटे नहीं हुए तो सरकार में रहो या ना कि नौकरी करने पड़ेगी आपको दो साल तीन साल चार साल और फिर जूते मार के बाहर पिर धका मार के बाहर और आपकी ना कोई सिया लिखने वाला है और ना आपको कोई अफसर मिलेगा और ना कुछ मिलेगा नौकरी करने तो करो ने तब में घड़ जाओ यह सिस्टम इसल साब में उठाएधा बलक्त services ब्यूंद ने जाव है अब पर कमकर मान Umा माहीं है नहीं बहूद है हमें नहीं विकलप नहीं है है जितनी जल्दी हामें खटे हो जाएंगे जली जीत जाएंगे और नहीं खटे होंगे तो मारे जाएंगे यही प्रकति का नियम है और यही प्रकति कहती है संगंग नमामी आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़ानी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भीजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या पर्मिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं, वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना right हैस पे कि हम इसको load कर देते हैं, बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद सरेनं गच्छामू संगं सरनं गच्छामू दूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामू दूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामू तूतियं पी धम्मं मर्सेनु गच्छाम। तूतियं पी धम्मं सर्नं गच्छाम। तूतियं पी संग्मं सर्नं गच्छाम। तूतियं पी संगं सर्नं गच्छाम। ततियं पी बुद्धम सर्मन गच्छामी साथू, साथू, साथू